हेलो दोस्तों, आज मैं आपको करवाने वाला हूँ npcil kakrapar के प्लांट ऑपरेटर के सेकंड पेपर का mathematics. इससे पहले मैंने generalscience का जो पार्ट था वो आपको प्रोवाइड करवा दिया है वीडियो में, जिस भी भाई ने नहीं देखा है वो जाके मेरे चैनल पे देख सकता है। तो देखते हैं npcil kakrapar के सेकंड पेपर का mathematics. अच्छा, एक भाई बोल रहा था कि सर एडवांस पेपर में, प्लांट ऑपरेटर के एडवांस पेपर में तो बायोलॉजी नहीं पूछा जाता है। नहीं पूछा जाता है, लेकिन kakrapar में क्वेश्चन, सात क्वेश्चन बायोलॉजी के पूछे गए थे। ठीक है, तो मेरे साथ बने रहिए चैनल पे, मैं आपको बहुत ही अच्छे अच्छे कॉन्सेप्ट और क्वेश्चंस करवाऊंगा जो npcil exam में आपको हंड्रेड परसेंट देखने को मिलेगा। अगर सिलेक्शन लेना है तो मेरे साथ बने रहिए, मेरे वीडियो को पूरा देखिए और क्वेश्चंस को आप नोट्स की नोट्स बनाइए उनके, और वो क्वेश्चन आपको देखने को ज़रूर मिलेंगे npcil में। देखिए क्या है कि मार्क, मार्क प्राइस जो है वो कॉस्ट प्राइस से बीस परसेंट अधिक है। यहाँ पे मैं अधिक लिखना भूल गया था, अधिक है, मार्क प्राइस कॉस्ट प्राइस से बीस परसेंट अधिक है। कोई छूट नहीं दी जाती तो लाभ या प्रॉफिट या लॉस परसेंट अपने को ज्ञात करना है। तो देखिए क्या है, माना कि मैंने कॉस्ट प्राइस हमारे पास सौ रुपये है, है ना, और मार्क प्राइस बीस परसेंट अधिक है कॉस्ट प्राइस से, तो कितना हो गया, एक सौ बीस रुपये हो गया, है ना। तो हम क्या किया इसने, सौ रुपये में वस्तु खरीदी और इस पर जो लिखा हुआ था एक सौ बीस रुपये प्राइस, इसी में इसने बेच दिया, तो ये क्या हो गई, इसकी सेलिंग प्राइस हो गई। प्रॉफिट और लॉस अपने को ज्ञात यहाँ से तो देखने को मिल रहा होगा कि ये क्या है हमारे पास, इसमें हमें प्रॉफिट हो रहा है, लेकिन कितने परसेंट का हो रहा है। तो प्रॉफिट एंड प्रॉफिट परसेंट अपने ज्ञात करने का सूत्र होता है selling price minus cost price. ये हमारा क्या हो गया, प्रॉफिट हो गया। इसका परसेंट निकालेंगे हम किस पे, कॉस्ट प्राइस पे। तो अपॉन में मैंने कॉस्ट प्राइस लिख दिया, इंटू हंड्रेड कर दिया, तो निकाल लिया कितना हो गया, इन दोनों को माइनस किया तो बीस, कॉस्ट प्राइस मेरा हंड्रेड है इंटू हंड्रेड, तो कितना हो गया, बीस परसेंट हमारा प्रॉफिट हो गया। इसका आंसर हो गया बीस परसेंट प्रॉफिट। आठ सौ रुपये का आठ परसेंट वार्षिक ब्याज दर, ब्या, वार्षिक ब्याज की दर से तीन वर्ष का कितनी राशि होगी, तीन वर्ष में कितनी राशि होगी, अपने को ज्ञात करना है टोटल राशि। क्वेश्चन अच्छे से पढ़ना है, इसमें साधारण ब्याज नहीं है, साधारण ब्याज इसमें ज्ञात नहीं करना है, इसमें टोटल राशि ज्ञात करनी है साधारण ब्याज के साथ। ठीक है, तो टोटल राशि कैसे ज्ञात करेंगे, पहले हम साधारण ब्याज ज्ञात कर लेते हैं कि क्या होता है। इसका आठ सौ रुपये दिया है, आठ सौ रुपये इसका मूलधन हो गया है ना। दर कितनी दी है, आठ परसेंट, और कितने साल के लिए, तीन साल के लिए। ये तो हो जाएगा हमारा चौंसठ, एक सौ एक सौ बानवे हो जाएगा ना, एक सौ बानवे रुपये तो हमारा सिंपल इंटरेस्ट हो गया। लेकिन इसने सिंपल इंटरेस्ट नहीं पूछा है, इसने पूछा है कि टोटल राशि कितनी होगी तीन वर्ष बाद। तो हम क्या करेंगे, आठ सौ रुपये तो इसने दिए थे और एक सौ बानवे उसका क्या हो गया, इंटरेस्ट हो गया। तो मैं इसको क्या करूँगा, आठ सौ रुपये में जोड़ दूंगा तो हमारा मिश्र धन बन जाएगा। तो कितना आएगा ये, यह जाएगा हमारे पास नौ सौ बानवे रुपये, इसका आंसर हो जाएगा नौ सौ बानवे। अगला है एक शंकु और बेलन के लिए त्रिज्याओं का अनुपात दे रखा है ये और हाइट का अनुपात दे रखा है ये। क्या ज्ञात करना है हमें, शंकु का आयतन अपॉन सिलेंडर का आयतन, यानी कि दोनों का रेशियो ज्ञात करना है। तो शंकु का जो यानी कोण जो होता है उसका क्या होता है आयतन एक बटा तीन, एक बटा तीन पाई आर वन है, आर वन का स्क्वायर एच वन, ठीक है। और सिलेंडर का हमारे पास हो गया pi R two square H two, ठीक है। इन दोनों का रेशियो इन्होंने दे रखा है, इन दोनों का रेशियो इसने दे रखा है। पाई से पाई हमारा कैंसिल हो गया, इनकी वैल्यू मैं पुट करूँगा तो एक बटा तीन चार बटा तीन का चार का square into H one three upon R two का स्क्वायर क्या हो गया हमारे पास, थ्री का स्क्वायर इंटू दो, तो कितना हो गया हमारे पास थ्री का स्क्वायर, ये चार चार सोलह आठ, एट रेशियो नाइन हमारा आंसर हो गया। अगला है शांत जल में नाव की चाल आठ किलोमीटर प्रति घंटा है और धारा की चाल क्या है दो किलोमीटर प्रति घंटा। तो धारा के विपरीत नाव की चाल ज्ञात करनी है। नाव इस तरह चल रही है आठ किलोमीटर प्रति घंटा और जो धारा है वो दो किलोमीटर प्रति घंटा इस ओर चल रही है, तो नाव की चाल दो किलोमीटर कम कर देगी। आठ में से दो निकालूंगा मैं तो छः किलोमीटर प्रति घंटा इसका आंसर हो गया। अगला है नौ सौ पैंसठ का पच्चीस परसेंट माइनस एक्स का उनसत्तर परसेंट is equal to दो सौ दस पॉइंट दो। तो एक्स की वैल्यू मुझे ज्ञात करनी है। तो एक्स की वैल्यू मैं किस प्रकार से ज्ञात करूँगा, एक्स की वैल्यू ज्ञात करने के लिए मैं इसका परसेंट निकालूंगा। नौ सौ पैंसठ का पच्चीस परसेंट, नौ सौ पैंसठ का पच्चीस परसेंट, पच्चीस बटा सौ करूँगा तो एक बटा चार मेरा यहाँ पे आएगा और x minus minus x into उनसत्तर upon hundred is equal to कितना है दो सौ दस पॉइंट दो। इसको मैं इधर लाऊंगा, एक्स वाले को इधर ले जाऊंगा, नौ सौ पैंसठ इंटू एक बटा चार माइनस दो सौ दस पॉइंट दो is equal to x into उनसत्तर अपॉन हंड्रेड। इसको मैं इस तरह से इस तरफ ले आऊँगा तो यहाँ पर आप सॉल्व करके देख लीजिए, इसका आंसर होगा, इसको काट दिया मैंने, एक्स का आंसर हो जाएगा मेरे पास एक्स बराबर फोर्टी फाइव के समथिंग होगा। आप इसको करके देख लीजिएगा, है ना।
पी क्यू की तुलना में पचास परसेंट सस्ती बेचता है, परंतु आर की तुलना में पचास परसेंट महंगी बेचता है। सबसे सस्ता कौन हो गया? देखने में लग रहा होगा कि आर क्या हो गया यहाँ पे सबसे सस्ता बेचता है। कैसे? देखिए, पी क्यू की तुलना में पचास परसेंट, क्यू का मान लिया मैंने दो सौ रुपये में बेचता है, क्यू दो सौ रुपये में बेचता है और पी पचास परसेंट सस्ती बेचता है, यानी कि पचास परसेंट कितना हो गया दो सौ का सौ, और आर क्या है, आर की तुलना में क्या करता है ये पचास परसेंट महंगी बेचता है। तो मैंने माना आर का पचास रुपये में बेचता है, तो ये पचास परसेंट महंगी बेच रहा है आर से, तो क्या हो गया सबसे सस्ता हमारा आर हो गया। नेक्स्ट देखिए, ए बी से चार गुना तेज कार्य करता है और बी किसी कार्य को बारह दिनों में कर सकता है, तो ए उसी कार्य को कितने दिनों में करेगा? बी बारह दिनों में कर रहा है और ए इससे चार गुना तेज कार्य करता है, तो ए कितने दिनों में कर देगा? तीन दिनों में ही ये कार्य कर लेगा। ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा तीन दिन। अगला है बत्तीस सौ पचास की राशि अजय, सत्या और विजय के बीच इस अनुपात में बांटनी है, तो विजय की राशि कितनी होगी? सबसे पहले तो क्या है, ये भिन्नात्मक अनुपात है, तो हम इसे सरल अनुपात में बांट, सरल अनुपात में हम इसको निकाल लेंगे। सरल अनुपात कैसे निकालेंगे? दो, तीन और चार का क्या करेंगे हम, एलसीएम लेंगे तो कितना आएगा हमारे पास बारह। बारह को प्रत्येक अनुपात से गुणा कर देंगे तो क्या आएगा, बारह को इससे गुणा किया तो ये आ गया छः, इससे गुणा किया तो ये आ गया चार, इससे गुणा किया तो ये आ गया तीन। यानी कि अब ये किसका अनुपात है, अजय का, ये किसका अनुपात है, सत्या का, और ये अनुपात है विजय का। तो टोटल अनुपात हमारे अजय का, अजय का अनुपात इस अनुपात में राशि मिलेगी, सत्या को इस अनुपात में और विजय को इस अनुपात में। तो टोटल अनुपात कितना हो गया मेरा, सभी को मैं जोड़ लूँगा तो टोटल अनुपात हो गया मेरा तेरह। तेरह अनुपात की राशि कितनी है इसमें, बत्तीस सौ पचास। तेरह अनुपात की राशि बत्तीस सौ पचास है, तो एक अनुपात की कितनी होगी, एक अनुपात की हो जाएगी मेरे पास बत्तीस सौ पचास बटा तेरह। ठीक है, तो इसको मैं काटूंगा तो कितना आ जाएगा, तेरह दूनी छब्बीस, छः तेरह पंजे पैंसठ, यह आ जाएगा मेरे पास ढाई सौ रुपये। एक अनुपात की कितनी राशि हो गई, ढाई सौ रुपये। अपने को किसका अनुपात ज्ञात करना है, विजय की राशि ज्ञात करनी है ना। तो विजय को इस राशि में से कितना अनुपात मिल रहा है, तीन अनुपात, और एक अनुपात की राशि मेरे पास ढाई सौ रुपये है, तो ढाई सौ को मैं तीन सौ गुणा करूँगा तो विजय की राशि कितनी हो जाएगी, साढ़े सात सौ रुपये।
ठीक है, अगला है भुवन सुशील राजू ने क्रमशः तीन हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार रुपये इन्वेस्ट किया, उन्हें कुल प्रॉफिट कितना मिला, चार हज़ार रुपये का प्रॉफिट मिला। तो हमें राजू के हिस्से में जो प्रॉफिट आएगा उसको ज्ञात करना है। देखिए जिस अनुपात में इन्होंने इन्वेस्ट किया है ना, उसी अनुपात में इनको प्रॉफिट मिलेगा। ठीक है, तो इसका रेशियो निकाल लेंगे, इन्वेस्ट का रेशियो। तो ये कितना आएगा मेरे पास, इनके भुवन, सुशील और राजू, इनके इन्वेस्ट का रेशियो आ जाएगा मेरे पास तीन अनुपात दो अनुपात पाँच। ठीक है, और टोटल राशि कितना है, चार हज़ार रुपये का प्रॉफिट हुआ। तो ये टोटल रेशियो कितना हो गया, इन सभी को जोड़ लूँगा तो टेन रेशियो। तो टेन रेशियो का टोटल राशि कितना है, चार हज़ार रुपये। तो एक रेशियो का मेरा कितना हो जाएगा, चार हज़ार अपॉन दस, तो चार सौ रुपये एक रेशियो का हो जाएगा। राजू का हिस्सा ज्ञात करना है, राजू का रेशियो कितना है, पाँच। तो एक रेशियो का तो चार हज़ार चार सौ रुपये हो गया, तो पाँच रेशियो का कितना होगा, पाँच से गुणा कर दूंगा मैं इसको, पाँच इंटू चार सौ रुपये कर दूंगा तो ये आ जाएगा मेरे पास दो हज़ार रुपये। अगला है पी और क्यू का औसत खर्च दो हज़ार पाँच सौ पच्चीस और क्यू और आर का औसत खर्च कितना है, तीन हज़ार एक सौ पच्चीस। पी और आर का औसत खर्च छब्बीस सौ रुपये है, तो पी का खर्च कितना है। देखिए औसत क्या होता है, पी और क्यू का औसत कितना हो गया, पाँच हज़ार पाँच सौ पच्चीस रुपये। औसत ऐसे निकाल देना, दोनों का दोनों का जो खर्चा है उसको मैंने जोड़ लिया और दो व्यक्ति है तो दो से मैंने भाग दिया, तो ये औसत हो गया। तो दोनों का मिलाकर राशि कितनी होगी, मैं इस दो को इधर ले जाऊंगा तो ये गुणा हो जाएगा, तो ये कितना हो गया मेरे पास, पाँच हज़ार पचास रुपये दोनों का टोटल खर्चा हो गया। औसत दिया था मैंने, टोटल दोनों का खर्चा निकाल लिया। नेक्स्ट क्या है कि क्यू और आर का औसत दिया है, क्यू और आर का औसत खर्च दिया है इसने, तो क्यू आर और क्यू और आर का औसत खर्च मैं कैसे निकालूंगा, दोनों का खर्चा जोड़ के उसमें भाग दे दूंगा। तो कितना दे रखा है, इकतीस पच्चीस। ठीक है, दो को मैं इधर ले जाऊंगा, इससे गुणा कर दूंगा, तो ये कितना हो जाएगा मेरे पास, दस की सुपर एक पाँच दो छः, छः हज़ार दो सौ पचास रुपये इन दोनों का टोटल मिला के खर्चा हो गया। अगला क्या दे रखा है, पी और आर का औसत इसने दे रखा है कितना, पी और आर का औसत दे रखा है छब्बीस सौ रुपये। ठीक है, तो मैं इसको दो को उधर ले जाऊंगा तो इस दो से गुणा कर दूंगा, तो कितना हो गया दोनों का खर्चा टोटल मिला के बावन सौ रुपये। अब क्या करना है मेरे को, पी का खर्चा निकालना है। पी का खर्चा मैं कैसे निकालूंगा, इन सभी को जोड़िए। देखो इस समीकरण को, तीनों समीकरण को मैंने जोड़ दिया तो ये क्या होगा, दो बार पी आ रहा है, दो बार क्यू आ रहा है, दो बार आर आ रहा है ना। तो मैं लिखूँगा two P plus Q plus R is equal to, इन सभी राशियों को मैं जोड़ूंगा तो कितना हो जाएगा, जीरो दस की सुपर हासिल क्या एक पाँच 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 दस और सोलह, ठीक है। और अब क्या करूँगा मैं, मेरे को क्या निकालना है, P का वैल्यू निकालना है। यहाँ से देख सकते हैं आप Q और R का जो वैल्यू है कितना है, छः हज़ार दो सौ पचास। Q और R की जगह मैं छः हज़ार दो सौ पचास रख सकता हूँ। तो दो को सबसे पहले मैं इधर ले जाऊँगा तो ये इसके भाग में जाएगा, इसके भाग में जाएगा तो ये कितना हो जाएगा मेरे पास, आठ, आठ दो पाँच जीरो, कितना हो गया मेरे पास, आठ हज़ार दो सौ पचास रुपये इन तीनों का खर्च हो गया। इन तीनों का खर्च आठ हज़ार दो सौ पचास रुपये है ना। अब P का निकालना है तो मैं क्या करूँगा, Q और R का खर्चा इसमें से माइनस कर दूंगा। Q और R का मैं खर्चा माइनस कर दूंगा तो P का खर्च मेरे पास आ जाएगा। तो निकालिए माइनस छः हज़ार दो सौ पचास, तो कितना हो गया P का खर्चा कितना हो गया मेरे पास, दो हज़ार रुपये इसका आंसर हो जाएगा। तो ये थे दस क्वेश्चन, और दस क्वेश्चन मैं अगले वीडियो में आपको प्रोवाइड करा दूंगा। वीडियो काफ़ी बड़ा हो जाता है तो मुझे अपलोड करने में दिक्कत आती है। तो जिस भी भाई ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं आपको npcil में जो भी क्वेश्चन और कंसेप्ट पूछे जाते हैं वो प्रोवाइड करवाता रहूँगा और आपको वो क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट npcil में देखने को मिलेगा। Thank you.